किसान भाइयों नमस्कार, मैं पिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, हर किसान चाहते हैं कि उन्हें धान की बम्पर पैदावारी मिले, उसके लिए प्रयास भी करते हैं। धान की बम्पर पैदावारी बहुत सारी बातों पर निर्भर करती है, जैसे अच्छे बीज का चयन, ज़मीन के अनुसार वैरायटी का चयन, खेत में पौधे की संख्या, पौधे में बालियों की संख्या, बाली में दानों की संख्या, दाने मजबूत व वजनदार हों। यदि इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तो धान की बम्पर पैदावारी से कोई रोक नहीं सकता है। अच्छी फसल के लिए हमें शुरुआत से ही बहुत अधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। यदि जैसे ही हमारी धान की नर्सरी 21 से 25 दिन की हो जाती है तो हम पौध को उखाड़ करके रोपाई का कार्य कर देते हैं तो इसका बहुत अच्छा लाभ मिलता है। पौधे के जड़ का बेहतर विकास होता है, जिससे पौधे से कल्ले ज़्यादा फूटते हैं। यदि नर्सरी उखाड़ने में लेट हो गए हैं और आपकी नर्सरी 35 से 40 दिन की हो गई है तो उखाड़ने से दो दिन पहले नर्सरी में यूरिया डाल दें और उखाड़ने के बाद पौधे के ऊपरी हिस्से को काट कर पौधे को छोटा कर लें। उसके बाद रोपाई करें। इससे क्या होगा कि पौधे की जड़ गहरी फैलेगी और पौधे का लंबाई में बढ़ने का क्रम थोड़ा रुकेगा और पौधे से कल्ले ज़्यादा निकलेगा। इन सब बातों का ध्यान रखने के अलावा हमें सबसे ज़्यादा पोषक तत्वों का ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। कुछ तत्व पौधे की जड़ के विकास के साथ साथ पौधे की बढ़वार के लिए भी सहायक होते हैं, जैसे DAP, single super phosphate, NPK, potash आदि। इनके अलावा कुछ फर्टिलाइज़र पौधे का बेहतर विकास करते हैं, पौधे में क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ाकर फसल को खूब हरा करते हैं, पौधे से अधिक कल्ले निकालते हैं, जैसे urea, zinc, sulphur, ferrous sulphate और मैग्नीशियम सल्फेट आदि। धान की फसल में रोपाई के समय जब खेत तैयार हो जाए तो उस समय प्रति एकड़ 50 किलो डीएपी और साथ में 20 से 25 किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास खेत में डालना चाहिए। यदि आप चाहें तो डीएपी की जगह पर सिंगल सुपर फास्फेट का 120 से लेकर 150 किलो प्रति एकड़ इस्तेमाल कर सकते हैं। यह डीएपी से भी बढ़िया खाद साबित होती है। इससे फास्फोरस के अलावा कैल्शियम और सल्फर की भी मात्रा फसल को मिल जाती है। अलग से हमें सल्फर और कैल्शियम देने की ज़रूरत नहीं होती है। यदि रोपाई के समय इन उर्वरकों को देते हैं तो पौध रोपाई के बाद पौधे को अच्छी मात्रा में फास्फोरस, पोटेशियम, नाइट्रोजन मिलना शुरू हो जाता है, जिससे पौधे की जड़ का विकास ज़बरदस्त तरीके से होने लगता है। जड़ों के बेहतर विकास के कारण पौधा अधिक मात्रा में पोषक तत्वों का अवशोषण करता है, जिसका सीधा असर पौधे की हेल्थ पर पड़ता है। यदि आप DAP, potash, single super phosphate आदि रोपाई के समय नहीं दे पाए हैं तो रोपाई के 10 दिन के अंदर भी दे सकते हैं। यह भी इन उर्वरकों को देने का सही समय होता है। अब बात आती है कि खड़ी फसल में क्या दें जिससे कल्ले ज़्यादा फूटें, फसल हरी होकर ग्रोथ करे, बाली की साइज़ बड़ी हो, दाने भी बाली में ज़्यादा भरें, दाने भी मजबूत और वजनदार हों, फसल भी निरोगी रहे।
तो उसके लिए क्या करना है कि खड़ी फसल में यूरिया का इस्तेमाल तो हर किसान करते हैं। हमें क्या करना है, यूरिया देने का सही तरीका अपनाना है और यूरिया के साथ कुछ और पोषक तत्वों का प्रयोग करना है। अन्य तत्वों में हम zinc sulphate, sulphur, magnesium sulphate, ferrous sulphate आदि ले सकते हैं। धान की पूरी फसल अवधि में तीन बार यूरिया का इस्तेमाल करनी चाहिए। यह तीनों यूरिया हमें धान की फसल में फसल पकने के साठ दिन पहले तक प्रयोग कर लेना चाहिए। धान की वैरायटियाँ अलग अलग समय अवधि की होती हैं, कुछ 120 दिन की, कुछ 130 से 135 दिन की, कुछ 140 से 150 दिन की होती हैं। हमें क्या करनी है कि जो भी धान की वैरायटी लगाएँ उसके फसल पकने की अवधि से 60 दिन निकाल कर बचे हुए समय अवधि को तीन भाग में बांट लें। जैसे यदि हम कोई 140 दिन की फसल लगाते हैं तो 25 दिन नर्सरी का समय निकाल दें, 60 दिन फसल पकने का समय निकाल दें, तो बचा 55 दिन। अब 55 दिन को तीन भाग में बांट दें। इस तरह हमें 18 से 20 दिन पर पहला यूरिया, 35 से 36 दिन पर दूसरा यूरिया और चौवन से 55 दिन पर तीसरा यूरिया देना चाहिए। पहला यूरिया प्रति एकड़ 35 से 40 किलो लेकर उसके साथ 5 किलो जिंक सल्फेट तैंतीस प्रतिशत, सल्फर अस्सी प्रतिशत, डब्ल्यू डी जी तीन किलो, फेरस सल्फेट चार से पाँच किलो और साथ में मैग्नीशियम सल्फेट चार से पाँच किलो लेकर सभी को एक साथ मिलाकर छिट्टा लगा दें। इस पहले उर्वरक का बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा, फसल हरी होगी, कल्ले पौधे से ज़्यादा निकलेंगे। दूसरी बार 35 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ यूरिया का इस्तेमाल 35 से 36 दिन की फसल में कर सकते हैं। यह पौधे की ग्रोथ को जारी रखेगा, फसल हरी एवं कल्लों के विकास को अच्छा बल मिलेगा। इस समय आप चाहें तो पहले यूरिया के साथ फेरस और मैग्नीशियम सल्फेट न देकर दूसरे यूरिया के साथ भी इन तत्वों को दे सकते हैं। तीसरी यूरिया 55 दिन की फसल होने पर 25 से 30 किलो प्रति एकड़ छिट्टा लगाकर दे सकते हैं। इसके साथ 15 किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास का इस्तेमाल कर सकते हैं। पोटास पौधे में मजबूती और रोग से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है, दाने मजबूत, बोल्ड और बाली की साइज बढ़ाता है, जिससे पैदावारी में वृद्धि देखने को मिलती है। जिंक यूरिया की दक्षता में वृद्धि करता है और फसल को हरा करने के साथ साथ ग्रोथ में भी प्रमुख भूमिका निभाता है। फेरस सल्फेट से लौह तत्व की पूर्ति होती है। पौधे यदि सफ़ेद हैं तो हरे हो जाते हैं। मैग्नीशियम भी क्लोरोफिल का ही पार्ट होता है, जो फसल में हरियाली लाता है और पैदावारी बढ़ाता है। किसान भाइयों, इस तरह यदि आप धान की फसल में उर्वरक आदि का समय समय पर प्रबंधन करते हैं तो पौधे से रिकॉर्ड कल्ले निकलते हैं, फसल की खूब अच्छी ग्रोथ होती है और पैदावारी में काफ़ी अधिक वृद्धि देखने को मिलती है। किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी लेकर फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।